नमस्कार, आप देख रहे हैं DD News, आपके साथ मैं हूँ गौरव श्रीवास्तव। संसद समाचार में सबसे पहले बात करते हैं लोकसभा की। लोकसभा में बृहस्पतिवार को कांग्रेस, द्रमुक और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी समेत विभिन्न विपक्षी दलों के सदस्यों ने चीन के साथ सीमा पर तनाव और कुछ अन्य मुद्दों को लेकर हंगामा किया। विपक्षी दलों के सदस्यों के हंगामे के कारण सदन की बैठक को दो बार के लिए स्थगन के बाद शाम चार बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। पूर्वाह्न ग्यारह बजे लोकसभा की कार्रवाई शुरू होने पर अध्यक्ष ओम बिरला ने सात पूर्व सदस्यों के निधन की जानकारी सदन को दी। सदन ने कुछ पल मौन रखकर उन्हें श्रद्धांजलि दी। लोकसभा अध्यक्ष ने सदन का ध्यान कुछ देशों में कोविड 19 के फिर सक्रिय होने की ओर आकृष्ट कराया और सभी को सावधानी बरतने एवं सुरक्षा उपायों का पालन करने का सुझाव दिया। इसके बाद उन्होंने प्रश्नकाल शुरू करने का निर्देश दिया। इसी दौरान कांग्रेस, द्रमुक, राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी समेत विपक्षी दलों के सदस्य अपने स्थान पर खड़े होकर विभिन्न मुद्दों पर नारेबाजी करने लगे। लोकसभा अध्यक्ष ने सदस्यों से प्रश्नकाल चलने देने का आग्रह करते हुए कहा, प्रश्नकाल आपका समय होता है, आप सदन के अंदर सरकार से सवाल पूछ सकते हैं, आपसे आग्रह है कि प्रश्नकाल चलने दें। विपक्षी सदस्यों का शोर शराबा जारी रहने पर लोकसभा अध्यक्ष ने बैठक शुरू होने के करीब 10 मिनट बाद ही सदन की कार्रवाई दोपहर 12 बजे तक के लिए स्थगित कर दी। सदन की बैठक दोपहर 12 बजे पुनः आरंभ हुई तो विपक्षी सदस्यों ने पहले की तरह नारेबाजी शुरू कर दी। उन्होंने प्रधानमंत्री जवाब दो, चीन पर जवाब दो के नारे लगाए। विपक्षी सदस्यों के भारी शोर शराबे के बीच पीठासीन सभापति राजेंद्र अग्रवाल ने आवश्यक कागजात सदन के पटल पर रखवाए। सदन में हंगामे के बीच ही संसदीय कार्य मंत्री प्रहलाद जोशी ने बताया कि मौजूदा शीतकालीन सत्र शुक्रवार को अनिश्चितकाल के लिए स्थगित हो जाएगा। उन्होंने विपक्षी सदस्यों से आग्रह किया कि वे सदन चलने दें। जोशी ने चीन के साथ सीमा पर तनाव के संदर्भ में कांग्रेस का नाम लिए बगैर उस पर निशाना साधते हुए कहा, रक्षा मंत्री ने सदन में विस्तृत रूप से बयान दिया है, सेना ने भी एक बयान दिया है। विपक्ष को कम से कम सेना के बयान पर तो विश्वास करना चाहिए। उन्होंने कहा कि काफी संवेदनशील मामला है, ऐसे मामले पर पहले भी सदन में चर्चा नहीं हुई है। संसदीय कार्य मंत्री ने कांग्रेस पर निशाना साधते हुए कहा कि ये लोग चीन पर जो चर्चा कराना चाहते हैं तो पता होना चाहिए कि इनके कालखंड में कितनी जमीन भारत ने खोई और हिंदी चीनी भाई भाई का क्या हुआ। जोशी ने आरोप लगाया कि जो लोग चीन से रिश्वत लेते हैं वे इस प्रकार से हंगामा करने का प्रयास कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि वो अपील करते हैं कि सदन की कार्रवाई चलने दें। पीठासीन सभापति अग्रवाल ने सदस्यों से सदन चलने देने की अपील करते हुए कहा, कल सत्र का आखिरी दिन है, अभी महत्वपूर्ण कामकाज बचा है, आप लोग सहयोग करिए, सदस्यों को अपनी बात रखने दीजिए। हंगामा नहीं थमने पर उन्होंने सदन की कार्रवाई करीब बारह बजकर दस मिनट पर दो बजे तक के लिए स्थगित कर दी। लोकसभा की बैठक दो बार के स्थगन के बाद अपराह्न दो बजे शुरू हुई तो पीठासीन सभापति किरीट सोलंकी ने सदस्यों को नियम 377 के तहत अपने विषय उठाने का अवसर दिया। इसी बीच स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया ने कोविड 19 की वैश्विक स्थिति और देश में इसे लेकर उठाए जा रहे कदमों पर स्वतः संज्ञान लेते हुए वक्तव्य दिया। हालाँकि इस दौरान भी विपक्षी सदस्यों का हंगामा जारी रहा। शोर शराबा थमता नहीं देख पीठासीन सभापति ने अपराह्न करीब दो बजकर पंद्रह मिनट पर सदन की बैठक शाम चार बजे तक के लिए स्थगित कर दी। केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया ने विश्व के कुछ देशों में पिछले दिनों कोविड 19 के बढ़ते मामलों के परिप्रेक्ष्य में संसद के दोनों सदनों में स्वतः संज्ञान लेते हुए बयान दिया। मांडविया ने कहा कि पिछले तीन वर्ष में कोविड 19 ने वैश्विक स्वास्थ्य के लिए खतरा पैदा किया है, जिससे हर देश प्रभावित हुआ है। पिछले कुछ समय में कुछ देशों में कोविड 19 के मामलों में वृद्धि दर्ज की गई। उन्होंने कहा कि भारत में एक साल में इसमें सतत कमी आई है और अभी औसतन प्रतिदिन एक सौ तिरपन नए मामले दर्ज किए गए हैं, जिसकी तुलना में दुनिया में प्रतिदिन पाँच दशमलव आठ सात लाख नए मामले सामने आ रहे हैं। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि जापान, अमेरिका, दक्षिण कोरिया, इटली और यूनान जैसे कई देशों में कोविड से मृत्यु के मामलों में वृद्धि हुई है। साथ ही चीन में कोविड से संक्रमण और मृत्यु के बढ़ते मामलों की खबरें भी मीडिया में आ रही हैं। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय ने बताया कि केंद्र और राज्यों ने मिलकर कोविड रोधी टीकों की दो सौ बीस दशमलव दो करोड़ खुराक लगाकर कीर्तिमान स्थापित किया है और पात्रता वाली 90 प्रतिशत आबादी को दोनों टीके एवं बाईस दशमलव तीन पांच करोड़ आबादी को एहतियाती टीके लग चुके हैं। उन्होंने कहा कि कोविड 19 के नियमन एवं नियंत्रण के लिए हम लगातार प्रयत्न कर रहे हैं और संकल्पित हैं और इसके लिए सभी जरूरी कदम उठाए जाएंगे। मांडविया ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में स्वास्थ्य मंत्रालय ने प्रदेश की सरकारों और पूरे समाज के साथ मिलकर पूर्ण सक्रियता के साथ इसका प्रबंधन किया और इसके अच्छे परिणाम भी मिले हैं। उन्होंने कहा कि राज्यों को इस मामले में तकनीकी सहायता के साथ ही राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, राज्य आपदा प्रतिक्रिया कोष, प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत योजना आदि के माध्यम से वित्तीय सहायता भी प्रदान की गई है। स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री ने कहा है कि कोविड 19 के बदलते स्वरूप ने सार्वजनिक स्वास्थ्य के समक्ष जो चुनौती पैदा की, उसे लेकर सरकार हमेशा प्रयत्नशील रही है। उन्होंने आगे कहा कि केंद्र सरकार वैश्विक स्थिति पर नजर रख रही है। सार्वजनिक स्वास्थ्य के सामने आ रही चुनौतियों पर सरकार लगातार कदम उठा रही है। राज्यों को भी सामुदायिक निगरानी बढ़ाने के लिए सलाह दी जा रही है। मंत्री ने कहा कि राज्यों को संक्रमण के सभी मामलों की जीनोम सीक्वेंसिंग करने की सलाह दी गई है ताकि वायरस का कोई नया स्वरूप आने पर इसकी समय पर पहचान की जा सके और कड़े कदम उठाए जा सकें। उन्होंने कहा कि हमें इस महामारी के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए प्रयास जारी रखना होगा और लोगों को ये बताना होगा कि महामारी अभी खत्म नहीं हुई है और टीका लेने के साथ सभी को सतर्क रहने की भी जरूरत है।
मांडविया ने कहा कि कोविड रूपी हमारा ये दुश्मन समय समय पर अपना स्वरूप बदल रहा है। हमें एक साथ मिलकर दृढ़ संकल्प के साथ लड़ाई जारी रखनी होगी। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने कहा कि राज्य सरकारों को एहतियात खुराक बढ़ाने और इसके प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए कदम उठाने चाहिए। उन्होंने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर विदेश से आने वाले यात्रियों में से दो प्रतिशत लोगों के नमूने बिना किसी क्रम के आरटीपीसीआर जांच के लिए लेने की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी के नेतृत्व में वायरस की पहचान, निदान, उपचार और टीकाकरण समेत सभी प्रबंधन सरकार कर रही है और आगे भी इसे जारी रखा जाएगा। लोकसभा में विभिन्न मुद्दों पर विपक्षी दलों के सदस्यों के शोर शराबे के बीच वाणिज्य और उद्योग मंत्री पीयूष गोयल ने सदन में कहा, हमारे देश में कई सारे ऐसे कानून हैं जिसमें छोटी छोटी गलतियों के लिए लोगों को सजा दी जाती है, कानूनी कार्रवाई होती है और उन्हें अदालतों के चक्कर लगाने होते हैं। उन्होंने कहा कि ये सरकार लोगों के ऊपर भरोसे की बात करती है और मानती है कि सामान्यतः व्यापारी वर्ग, आम लोग ईमानदारी से काम करते हैं और जीवन यापन करते हैं। गोयल ने कहा कि कभी-कभी लोगों से गलती हो जाती है, उनके लिए सरकार का मानना है कि उन्हें छोटी-छोटी गलतियों के लिए अदालत नहीं जाना पड़े और जुर्माना देकर मामला सुलझ जाए। उन्होंने कहा 2014 से ही हमारी सरकार जनता की जिंदगी आसान बनाने के लिए लगातार निर्णय लेती जा रही है। इनमें स्वतः प्रमाणन, जीएसटी जैसे नए कानून और अन्य कई कार्य प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में किए गए। इससे व्यापार सुगमता और जीवन सुगमता बढ़ी है। हम चाहते हैं कि देसी विदेशी निवेशकों को भारत में रेड टैप के बजाय रेड कारपेट का माहौल मिले। मंत्री ने कहा कि इसी क्रम में लगभग 1500 पुराने और अप्रचलित कानूनों को समाप्त किया गया है। उन्होंने कहा कि इससे सरलीकरण होगा और आधुनिक तकनीक का इस्तेमाल कर लोगों का व्यापार और जीवन और सरल होगा। उन्होंने कहा, प्रधानमंत्री की अद्वितीय कल्पना से हमने इस विधेयक के माध्यम से 19 मंत्रालयों से जुड़े बयालीस अलग अलग कानूनों में एक सौ तिरासी प्रावधानों को अपराध की श्रेणी से बाहर रखने का काम किया है। गोयल ने कहा कि जनता का विश्वास और व्यापारियों का विश्वास सबसे महत्वपूर्ण है और इससे अदालतों पर भी भार कम होगा। उन्होंने कहा कि इसलिए इसका नाम जन विश्वास प्रावधान संशोधन विधेयक 2022 दिया गया है। उन्होंने उक्त विधेयक को संसद के दोनों सदनों की एक संयुक्त समिति को अध्ययन के लिए भेजने का प्रस्ताव भी रखा, जिसे सदन ने ध्वनिमत से मंजूरी दे दी। समिति में लोकसभा से 21 सदस्य होंगे, जिनमें भारतीय जनता पार्टी के पीपी चौधरी, संजय जायसवाल, उदय प्रताप सिंह, संजय सेठ, क्वीन ओझा, खगेन मुर्मू, पूनम महाजन, पूनम मदाम, अपराजिता सारंगी, राजेंद्र अग्रवाल, रतन लाल कटारिया और अरविंद ब्रह्मपुरी, कांग्रेस के गौरव गोगोई और डीन कुरियाकोस, तृणमूल कांग्रेस के सौगत रॉय, वाईएसआर कांग्रेस पार्टी की वी सत्यवती, द्रमुक के ए राजा, शिवसेना से गजानन कीर्तिकर, जेडीयू सांसद राजीव रंजन उर्फ ललन सिंह, बीजू जनता दल के पिनाकी मिश्रा और बहुजन समाज पार्टी के गिरीश चंद्रा हैं। इनके अलावा राज्यसभा के 10 सदस्य समिति में होंगे। गोयल ने कहा कि समिति बजट सत्र के दूसरे चरण के पहले सप्ताह के अंतिम दिन तक अपनी रिपोर्ट देगी। और लोकसभा के बाद आइए अब बात करते हैं राज्यसभा की। राज्यसभा में बृहस्पतिवार को कांग्रेस सहित विपक्षी दलों के सदस्यों ने अरुणाचल प्रदेश के तवांग में चीनी अतिक्रमण के मुद्दे पर चर्चा कराने की मांग को लेकर नारेबाजी की और हंगामा भी किया। इसके बाद भी सभापति जगदीप धनखड़ ने जब उनकी एक न सुनी तो उन्होंने सदन में बहिर्गमन किया और सुबह सदन की कार्रवाई आरंभ होते ही सभापति ने आवश्यक दस्तावेज सदन के पटल पर रखवाए। उन्होंने बताया कि नियम दो सौ सड़सठ के तहत 12 नोटिस प्राप्त हुए हैं, लेकिन एक भी नोटिस नियमों के पैमाने पर खरा नहीं उतरता। धनखड़ ने कहा कि उन्होंने सभी नोटिस अस्वीकार कर दिए हैं। इसके बाद कांग्रेस और अन्य विपक्षी सदस्य अपनी सीट पर खड़े होकर सीमा पर चीनी अतिक्रमण के मुद्दे पर चर्चा कराने की मांग करने लगे। राष्ट्रीय जनता दल के सदस्य मनोज झा, जनता दल यूनाइटेड के रामनाथ ठाकुर और कांग्रेस के अखिलेश प्रताप सिंह ने सदन के नेता पीयूष गोयल द्वारा बिहार के खिलाफ की गई एक टिप्पणी का मामला उठाया और इसे बिहार का अपमान बताते हुए उनसे माफी की मांग की। वहीं सभापति ने विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे को अपनी बात रखने के लिए कहा। खड़गे ने कहा कि सत्र के पहले दिन से ही विपक्ष के सदस्य चीनी अतिक्रमण के मुद्दे पर चर्चा की मांग कर रहे हैं। उन्होंने गोयल के बिहार पर दिए गए बयान का मुद्दा भी उठाया और कहा कि उन्होंने बिहार व बिहार की जनता का अपमान किया है। ज्ञात हो कि गोयल ने ये टिप्पणी मंगलवार को उस समय की जब आरजेडी सांसद मनोज झा अनुदान मांगों पर चर्चा के दौरान बोल रहे थे। झा ने कहा कि सरकार को गरीबों और औद्योगिक घरानों पर समान रूप से ध्यान देना चाहिए। इस पर गोयल ने जवाब दिया, इनका वश चले तो देश को बिहार बना दें। गोयल ने कहा, आज कहा कि उनका इरादा बिहार और बिहार की जनता का अपमान करना कतई नहीं था। उन्होंने कहा कि अगर इससे किसी को ठेस पहुंची तो वो तत्काल अपना बयान वापस लेते हैं। गोयल के बयान के बाद भी विपक्षी दलों का हंगामा जारी रहा। सभापति धनखड़ ने विपक्षी सदस्यों से शांत रहने और कार्रवाई चलने देने की अपील की। उनकी अपील बेअसर रही और विपक्षी सदस्य आसन के निकट आ गए और चर्चा की मांग को लेकर नारेबाजी करने लगे। धनखड़ ने विपक्ष के नेता खड़गे से आग्रह किया कि वे अपने सदस्यों को शांत कराएं और उन्हें उनके स्थानों पर लौटने को कहें। उन्होंने सदन के नेता और विपक्ष के नेता को एक बजे अपने कक्ष में आने को कहा। खड़गे ने कहा कि सभापति ने उन्हें और सदन के नेता को अपने कक्ष में बुलाया। उन्होंने कहा कि ये एक ऐसा मुद्दा है जिसके बारे में कमरे में चर्चा नहीं की जा सकती। इसके बाद गोयल ने कहा कि नेता प्रतिपक्ष बार बार इसी मुद्दे को उठा रहे हैं, जबकि उपसभापति ने स्पष्ट किया है कि ऐसे संवेदनशील मुद्दों पर चर्चा करना उचित नहीं होगा। उन्होंने कहा कि इस विषय पर सरकार की तरफ से पूरी जानकारी रक्षा मंत्री और विदेश मंत्री की तरफ से रखी गई है। इसके बाद विपक्षी सदस्यों का हंगामा और तेज हो गया। कुछ देर के पश्चात सभी विपक्षी सदस्य सदन से बहिर्गमन कर गए और हंगामे के चलते ही, हंगामे के बीच ही सभापति ने शून्यकाल चलाने का प्रयास किया और कुछ सदस्यों ने लोक महत्व से जुड़े अपने अपने मुद्दे उठाए। भारतीय जनता पार्टी की कविता पाटीदार ने महापुरुषों के नाम पर रखे गए भवनों, संस्थानों, सड़कों आदि के नामों को संक्षिप्त रूप में बोलने के चलन पर चिंता जताते हुए कहा कि इससे वो उद्देश्य बाधित हो रहा है जिसके लिए भवनों, संस्थानों, सड़कों आदि के नाम महापुरुषों के नाम पर रखे गए थे। कविता ने कहा कि आने वाली पीढ़ी महापुरुषों के कार्यों से प्रेरणा ले, इसके लिए कई भवनों, संस्थानों, सड़कों का नाम महापुरुषों के नाम पर रखा गया है। उन्होंने कहा, लेकिन आज नामों को संक्षिप्त रूप में बोलने के चलन के कारण डॉक्टर राम मनोहर लोहिया अस्पताल को आरएमएल, देवी अहिल्याबाई विश्वविद्यालय को डीएवीवी, रविंद्रनाथ टैगोर मार्ग को आरएनटी मार्ग, दीनदयाल उपाध्याय मार्ग को डीडीयू मार्ग और तात्या टोपे नगर को टीटी नगर कहा जाता है। उन्होंने महापुरुषों के नाम को पूरा बोलने, पढ़ने और लिखने का अनुरोध किया ताकि इसके उद्देश्य को पूरा किया जा सके और युवा पीढ़ी इनसे प्रेरणा लेकर देश का बेहतर भविष्य बना सके। टीआरएस सदस्य के आर सुरेश रेड्डी ने शून्यकाल में कहा कि 2022 से 23 के अकादमिक वर्ष के मध्य में सरकार ने अन्य पिछड़ा वर्ग के अल्पसंख्यकों को दी जाने वाली प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति बंद किए जाने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि इससे इन छात्रों पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ेगा, अतः ये छात्रवृत्ति जारी रखनी चाहिए। भाजपा के डॉक्टर सिकंदर कुमार ने कहा कि हिमाचल प्रदेश के चंबा जिले की पांगी घाटी में 40 बरस पहले सड़कें बनाई गई थीं जो आज तक वैसी ही हैं। उन्हें ना तो पक्का किया गया है ना चौड़ा किया गया। भाजपा के समीर उरांव, तमिल मनीला कांग्रेस के जी के वासन और माकपा सदस्य वी शिवदासन ने भी शून्यकाल के दौरान अपने अपने मुद्दे उठाए। इससे पहले सदन की बैठक शुरू होने पर सभापति जगदीप धनखड़ ने विभिन्न देशों में कोरोना वायरस संक्रमण के मामलों में वृद्धि पर चिंता जताते हुए सदस्यों से मास्क पहनने, कोविड नियमों का पालन करने, पूरी तरह से सतर्क रहने और अतिरिक्त एहतियात बरतने को कहा। सभापति ने कहा कि कई देशों में कोरोना वायरस संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं और ये स्थिति चिंताजनक है। उन्होंने कहा कि कोविड के बढ़ते मामलों के मद्देनजर सतर्क रहने और अतिरिक्त एहतियात बरतने की जरूरत है। उन्होंने कहा कि संसद सदस्यों को जनता के सामने मिसाल पेश करना और एकजुट होकर देश को आगे बढ़ाना है। उन्होंने कहा कि प्रशासन, डॉक्टरों, स्वास्थ्य कर्मियों और सफाई कर्मियों सभी के समन्वित प्रयासों की वजह से भारत कोविड महामारी की चुनौती से उबरा है। सभापति ने कहा कि लोगों को कोविड टीके की करीब दो अरब खुराक निःशुल्क मुहैया कराई गई और टीकाकरण के प्रमाण पत्र उन्हें ऑनलाइन उपलब्ध करा दिए गए। उन्होंने कहा कि ये सब कुछ रिकॉर्ड समय पर हुआ। उन्होंने कहा कि वर्तमान में कोविड महामारी की स्थिति एक बार फिर से चिंताजनक है क्योंकि कई देशों में कोरोना वायरस संक्रमण के मामले बढ़ रहे हैं। उन्होंने कहा कि इससे बचाव के लिए मास्क, सैनिटाइजर का उपयोग करना, एहतियात बरतना और सामाजिक दूरी का पालन करना बहुत जरूरी है। सदन में सत्ता पक्ष के अधिकतर सदस्य और विपक्षी दलों के कुछ सदस्य मास्क पहने देखे गए।
लेकिन वे एक दूसरे से दूरी भी बनाए बिना पास पास ही बैठे थे। धनखड़ आज बृहस्पतिवार को मास्क पहनकर सदन में आए थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी प्रश्नकाल के दौरान पहली पंक्ति में अपनी सीट पर मास्क पहने हुए बैठे थे। भोजनावकाश के बाद राज्यसभा में केंद्रीय स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री मनसुख मांडविया ने एक बयान में कहा कि कोरोना महामारी अभी खत्म नहीं हुई है, ऐसे में टीका लेने के साथ सभी को सतर्क रहना चाहिए। विश्व के कुछ देशों में पिछले दिनों कोविड 19 के बढ़ते मामलों के परिप्रेक्ष्य में संसद के दोनों सदनों में स्वतः संज्ञान लेते हुए दिए गए अपने बयान में मांडविया ने कहा कि पिछले तीन वर्ष में कोविड 19 ने वैश्विक स्वास्थ्य के लिए खतरा पैदा किया है, जिससे हर देश प्रभावित हुआ है। पिछले कुछ समय में कुछ देशों में कोविड 19 के मामलों में वृद्धि की गई है। उन्होंने कहा कि आने वाले त्योहार और नए साल के मद्देनजर राज्यों को सतर्क रहकर लोगों के बीच मास्क पहनने, हाथ धोने, साफ सफाई और सामाजिक दूरी बनाकर रखने जैसे प्रोटोकॉल के प्रति जागरूकता लाने की सलाह दी गई है। स्वास्थ्य मंत्री ने राज्यसभा में विभिन्न सदस्यों द्वारा मांगे गए स्पष्टीकरण के जवाब में कहा कि लोगों को भीड़ वाली जगहों में जाने से बचना चाहिए। उन्होंने कहा कि कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल कुछ लोग कोरोना वायरस से संक्रमित पाए गए और हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री भी इनमें शामिल हैं। उन्होंने कहा कि स्वास्थ्य मंत्री होने के नाते अपनी जिम्मेदारी का पालन करते हुए मैंने राजस्थान के मुख्यमंत्री को पत्र लिखा, लेकिन इसके बाद राजनीति शुरू कर दी गई। उन्होंने कहा कि हमारी सरकार ने कोविड के संदर्भ में कभी भी कोई भी राजनीति नहीं की। उन्होंने अपने बयान में कहा कि भारत में एक साल में इसमें सतत कमी आई है और अभी औसतन प्रतिदिन एक सौ तिरपन नए मामले दर्ज किए जा रहे हैं, जिसकी तुलना में दुनिया में प्रतिदिन पाँच दशमलव आठ सात लाख नए मामले सामने आ रहे हैं। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि जापान, अमेरिका, दक्षिण कोरिया, इटली और यूनान जैसे कई देशों में कोविड से मृत्यु के मामलों में वृद्धि हुई है। साथ ही चीन में कोविड से संक्रमण और मृत्यु के बढ़ते मामलों की खबरें भी मीडिया में आ रही हैं। उन्होंने कहा कि केंद्र सरकार वैश्विक स्थिति पर नजर रख रही है। सार्वजनिक स्वास्थ्य के सामने आ रही चुनौतियों पर सरकार लगातार कदम उठा रही है। राज्यों को भी सामुदायिक निगरानी बढ़ाने के लिए सलाह दी जा रही है। मंत्री ने कहा कि राज्यों को संक्रमण के सभी मामलों की जीनोम सीक्वेंसिंग करने की सलाह दी गई है, ताकि वायरस का कोई नया स्वरूप आने पर इसकी समय पर पहचान की जा सके और कड़े कदम उठाए जा सकें। स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्री ने कहा कि राज्य सरकारों को एहतियात खुराक बढ़ाने और इसके प्रति जागरूकता बढ़ाने के लिए कदम उठाने चाहिए। उन्होंने कहा कि अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डों पर विदेश से आने वाले यात्रियों में से दो प्रतिशत लोगों के नमूने बिना किसी क्रम के आरटीपीसीआर जांच के लिए लेने की प्रक्रिया आज से शुरू हो गई है। राज्यसभा में स्वास्थ्य मंत्री के बयान के बाद उनसे आम आदमी पार्टी के राघव चड्ढा, तृणमूल कांग्रेस के नदीमुल हक, द्रमुक सदस्य तिरुचि शिवा और तमिल मनीला कांग्रेस के सदस्य जी के वासन ने स्पष्टीकरण पूछे थे। वहीं मंत्री के जवाब के बाद उच्च सदन में तमिलनाडु की दो जातियों को अनुसूचित जनजाति की सूची में डालने के प्रावधान वाले संविधान आदेश विधेयक 2022 पर चर्चा हुई और इस पर जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा के जवाब के बाद विधेयक को मंजूरी दे दी गई। लोकसभा में यह विधेयक पिछले सप्ताह पारित हो चुका है। राज्यसभा में विधेयक पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने कहा कि दोनों समुदायों को लंबे समय से न्याय की प्रतीक्षा थी और इस विधेयक के जरिए उन्हें अधिकारों और संवैधानिक प्रावधानों से संरक्षित किया जा रहा है। मंत्री ने कहा कि तमिलनाडु की नारीकुरवर और कुरु विकरण पहाड़ी जनजातियों के लोगों की संख्या वहां पर बहुत अधिक नहीं है, लेकिन सुदूरवर्ती क्षेत्रों में रहने वाले इन समुदायों को न्याय दिलाने के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में प्रयास किया गया है। मंत्री के जवाब के बाद सदन ने विधेयक को ध्वनिमत से मंजूरी दे दी। संविधान अनुसूचित जनजातीय आदेश दूसरा संशोधन विधेयक 2022 में तमिलनाडु की नारीकुरवर और कुरु विकरण पहाड़ी जनजातियों को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने का प्रावधान है। चर्चा के दौरान कई सदस्यों ने अपने अपने प्रदेशों में कुछ समुदायों को अनुसूचित जनजाति का दर्जा दिए जाने की मांग की थी। इस पर मुंडा ने कहा कि इस सूची में किसी जनजाति को शामिल करने के लिए एक पद्धति है जिसके अनुरूप ही निस्तारण किया जाता है। चर्चा में भारतीय जनता पार्टी के GVL Narasimha Rao, doctor K Laxman, YSR Congress party के रायगा कृष्णैया, टीआरएस सदस्य बी लिंगैया यादव, तृणमूल कांग्रेस की मौसम नूर, द्रमुक सदस्य Tiruchi Siva, doctor Mohammad Abdullah, K R N Rakesh Kumar और जेडीएस के नेता और और पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा, जेडीएस के नेता और पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा, बीजू जनता दल की ममता मोहंता, अन्ना द्रमुक सदस्य एम थम्बीदुरई, बहुजन समाज पार्टी के रामजी, तमिल मनीला कांग्रेस के जी के वासन, झारखंड मुक्ति मोर्चा की महुआ माझी और तेदेपा सदस्य कनक मेदला रविंद्र कुमार ने हिस्सा लिया। संविधान अनुसूचित जनजातीय आदेश दूसरा संशोधन विधेयक 2022 को मंजूरी देने के बाद राज्यसभा में संविधान अनुसूचित जनजातीय आदेश चौथा संशोधन विधेयक पर चर्चा शुरू हुई और चर्चा पर जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा के जवाब के बाद विधेयक को ध्वनिमत से पारित कर दिया गया। लोकसभा इसे पहले ही पारित कर चुकी है। जनजातीय कार्य मंत्री अर्जुन मुंडा ने विधेयक पर हुई चर्चा का जवाब देते हुए कहा कि उन्हें इस बात का अफसोस है कि आदिवासियों से जुड़े इस महत्वपूर्ण विधेयक पर चर्चा हो रही है और सदन में विपक्ष के सदस्य मौजूद नहीं हैं। उन्होंने कहा कि कर्नाटक में काडू कुरुबा एवं बेट्टा कुरुबा आदिवासियों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में सरकार आज इस विधेयक के माध्यम से न्याय देने जा रही है। मुंडा ने कहा कि कुछ सदस्यों ने मांग की है कि एक समग्र विधेयक लाकर सरकार को सभी आदिवासियों को न्याय देना चाहिए। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार संविधान की भावना के तहत विकास की राह में पीछे रह गए लोगों को चुन चुनकर आगे ला रही है और ऐसे विधेयक लाकर उनके हितों की पूर्ति कर रही है। इससे पहले विधेयक पर चर्चा में भाजपा के अरुण सिंह, आम आदमी पार्टी के संत बलवीर सिंह, तृणमूल कांग्रेस की डोला सेन, बीजू जनता दल के निरंजन बिशी, अन्ना द्रमुक के एम थम्बीदुरई, झारखंड मुक्ति मोर्चा की महुआ माझी, वाईएसआर कांग्रेस पार्टी के सुभाष चंद्र पिल्ले, भाजपा के जग्गेश और लहर सिंह सिरोया ने आदिवासी समुदायों के कल्याण के लिए विभिन्न उपाय करने के सुझाव दिए। मंत्री के जवाब के बाद सदन ने कर्नाटक के काडू कुरुबा एवं बेटा कुरुबा समुदायों को अनुसूचित जनजाति की सूची में शामिल करने के प्रावधान वाले संविधान अनुसूचित जनजातियां आदेश चौदह संशोधन विधेयक 2022 को ध्वनि मत से मंजूरी दे दी। इससे पहले राज्यसभा के सभापति जगदीप धनखड़ ने न्यायपालिका और सरकार के संबंध में संप्रग अध्यक्ष सोनिया गांधी के बयान को पूरी तरह से अनुचित बताते हुए राजनीतिक दलों के नेताओं से आग्रह किया कि वे उच्च संवैधानिक पदों पर आसीन लोगों पर पक्षपात करने का आरोप न लगाएं। धनखड़ ने सदन में कहा कि संप्रग अध्यक्ष का बयान उनके विचारों से पूरी तरह से भिन्न है और न्यायपालिका को कमतर करना उनकी सोच से परे है। सोनिया कांग्रेस संसदीय दल की प्रमुख भी हैं और उन्होंने बुधवार को पार्टी संसदीय दल की बैठक में आरोप लगाया कि केंद्र सरकार सुनियोजित ढंग से न्यायपालिका के प्राधिकार को कमजोर करने का प्रयास कर रही है, जो बहुत ही परेशान करने वाला घटनाक्रम है। धनखड़ ने उच्चतम न्यायालय और उच्च न्यायालयों में न्यायाधीशों की नियुक्ति प्रक्रिया से संबंधित राष्ट्रीय न्यायिक नियुक्ति आयोग कानून को रद्द किए जाने को लेकर पिछले दिनों न्यायपालिका की आलोचना की थी और इसे संसदीय संप्रभुता से समझौते का उदाहरण बताया था। इसके बाद सदस्यों ने विशेष उल्लेख के जरिए लोक महत्व से जुड़े मुद्दे उठाए। जिन सदस्यों ने अपने अपने मुद्दे उठाए उनमें भाजपा के विप्लव कुमार देव, दिनेश चंद्र जेमल भाई अनवाड़िया, अरुण सिंह, Harnath Singh Yadav, doctor Kalpana Saini, lieutenant general doctor DP Vats, Rajendra Gehlot, Samir Oraon, doctor Laxmikant Vajpayee, Seema Dwivedi, Jagesh, मनोनीत सदस्य गुलाम अली, भाकपा के संतोष कुमार और तमिल मनीला कांग्रेस के सदस्य जी के वासन, तृणमूल कांग्रेस की शांता छेत्री, डॉक्टर शांतनु सेन शामिल थे। इसके बाद उच्च सदन की बैठक शाम छह बजे छह बजकर पच्चीस मिनट पर कल शुक्रवार को पूर्वाह्न ग्यारह बजे तक के लिए स्थगित कर दी गई। और इसी के साथ संसद समाचार में अभी के लिए फिलहाल इतना ही। दीजिए इजाजत, नमस्कार।